नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा आज अपने दूसरे वीडियो के साथ आपके साथ रूबरू हो रही हूँ। उम्मीद है आप सब जहाँ होंगे बहुत अच्छा कर रहे होंगे, कंटिन्यूअस पढ़ रहे होंगे और अपने करियर को ग्रो करने के लिए पूरी पूरी मेहनत कर रहे होंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने risk society पे स्टडी किया था और आपको मैंने बताया था कि वो risk society का पार्ट वन है। पार्ट टू में लेकर के आऊंगी जिसमें कि बाकी चीज़ें जो हमें risk society से जानना ज़रूरी है अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए, वो मैं आपको समझाऊंगी। तो आज मैं अपने इस दूसरे वीडियो के साथ आप सबके लिए दोबारा आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Risk society. Risk society already हम समझ चुके हैं कि risk society क्या है। कुछ और दूसरे तरीके से कुछ और सोर्सेज से मुझे बाकी चीज़ें मिली हैं, उसके थ्रू मैं आज आप लोग को risk society बताऊंगी। फिर Ulrich Beck ने risk society से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई किए थे, मैं उसके बारे में बताऊंगी और उनके आगे के फर्दर स्टडीज़ जो आए risk society से रिलेटेड, वर्ल्ड एट रिस्क, उस पर भी मैं कुछ चर्चा करूंगी। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर शुरू करते हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ब्यूटीफुल comments, गंदे comments भी दे दिया करिए सर आंखों पे, तो comments देते रहिए और टच में रहिए। चलिए आज स्टार्ट करते हैं risk society के आगे के पार्ट को। risk society, जैसे कि पिछला हम लोगों ने पढ़ा है कि रिस्क मीन्स not catastrophe. आगे प्लीज पिछला वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा क्योंकि उसकी ही कंटिन्यूटी है। आगे Ulrich Beck ने कहा है कि रिस्क मतलब कैटेस्ट्रोफे से नहीं है, क्योंकि जब हम लोग वहां पर पढ़े risk society का मतलब, तो कहीं ना कहीं से आपके माइंड में आया होगा कि कैटेस्ट्रोफे है मतलब कहीं फ्लड आ जा रहा है, कहीं पर सूखे पड़ जा रहे हैं, कहीं पर भूकंप आ जा रहा है, तो क्या वो भी रिस्क का मतलब हुआ, वहां भी रिस्क से मतलब हुआ? नहीं। Ulrich Beck ने कहा कि रिस्क मींस not catastrophe, ये अच्छे से याद रखिएगा, कैटेस्ट्रोफे रिस्क नहीं है, बट एंटिसिपेटेड कैटेस्ट्रोफे पोटेंशियल, आगे क्या इन्होंने कहा है कि पोटेंशियल डेंजर जो है वो रिस्क है। अभी आपको आगे क्लियर हो जाएगा। Risk society means risk has come across the current stage of modernity. He distinguished between the industrial and the risk society. आगे पिछले वीडियो में आपने देख लिया है किस तरह से सिंपल सोसाइटी, फिर इंडस्ट्रियल सोसाइटी और risk society में डिफरेंशिएट किया है Ulrich Beck ने, asserting that the transformation from the former to the later began at the late 1960s. थोड़ा सा हम लोग क्विक क्विक रिवीजन कर ले रहे हैं कि जब 1960 मतलब तो शुरू से ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और साइंटिफिक रेवोल्यूशन जब हमारे आया मतलब वर्ल्ड में, तब से जो सोसाइटी थी वो सिंपल सोसाइटी से इंडस्ट्रियल सोसाइटी में कन्वर्ट होती गई। मैंने वो पूरा प्रोसेस बताया, इसलिए मैं दोबारा रिपीट नहीं कर रही हूँ यहाँ पर। Risk societies are manufactured uncertainties, इसको इस टर्म से क्लियर किया गया है कि रिस्क सोसाइटीज क्या है, एक तरह का मैन्युफैक्चर्ड अनसर्टेनिटीज है। रेंज ऑफ न्यू रिस्क, जिसमें कि environmental problem, side effects of technological and economic development, ये सारी चीजें इसमें कंक्लूड है कि जो साइंटिफिक डेवलपमेंट हो रहा है, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो रहा है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, उसके साइड इफेक्ट के रूप में एक risk society जनरेट हो रही है। These manufactured uncertainties result from scientific and technological progress, which supposedly should solve, not create problems. पिछले वीडियो में हमने पूरी अच्छी तरह से समझाया कि किस तरह से जब साइंटिफिक रेवोल्यूशन हुआ और जब टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हुए हमारे कंट्रीज में, तो हमने सोचा कि वाह वाह, अब तो सारी समस्या खत्म, क्योंकि अब क्या है, अब तो साइंस आ गया, टेक्नोलॉजी आ गए, इतना मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, प्रोडक्शन लेवल हमारा बहुत तेज़ी से इंक्रीज हो गया, जो लोगों को खाने की समस्या थी वो खाने की समस्या कम होती गई, पहनने की जो समस्या थी वो पहनने की समस्या कम हो गई। इसका मतलब हमारे सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। बट नहीं, उन साइंटिफिक रेवोल्यूशन से, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस से नई समस्याएं क्रिएट हो गई। He describe two ways of movement, उन्होंने दो वेज ऑफ मूवमेंट डिस्क्राइब किया, from danger to risk and from risk to danger. Danger को उन्होंने क्या बताया, he define danger as a caused by nature and risk as a caused by humans. हम डेंजर को रिस्क से ना जोड़े, क्योंकि डेंजर जो है वो नेचर से आता है। जैसे नेचर में इम्बैलेंसेस होते हैं तो कहीं फ्लड आ जाना, कहीं पर सूखा पड़ जाना, पर रिस्क क्या है, जब इन्वायरमेंट, जब ह्यूमन इंटरप्शंस बढ़ा, जब ह्यूमन की एक्टिविटीज बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तब रिस्क होने लगा। हम डेंजर से रिस्क की तरफ आ गए। आ, मतलब क्या है कि देखिए नेचर में हमेशा से आ, आती रहती हैं चेंजेस, पर नेचर जो नेचुरल चेंजेस आ रहा है, नेचर की वजह से जो चेंजेस आ रहा है वो कभी भी हमारे लिए हार्मफुल नहीं होता है। बट जब ह्यूमन इंटरवेंशंस बढ़ते जा रहा है, ह्यूमन एक्टिविटीज बढ़ते जा रही है, हम धड़ल्ले से पेड़ों की कटाई कर रहे हैं, पानी को पोल्यूट कर रहे हैं, सॉइल को पोल्यूट कर रहे हैं, तो उसका साइड इफेक्ट जो है वो रिस्क की तरह है। समझ में आ गया? नेचर जो इम्बैलेंसेस क्रिएट कर रहा है, नेचर इम्बैलेंसेस नहीं क्रिएट कर रहा है, नेचर तो खुद ब खुद बैलेंस कर लेता है अपने आप। बट जब ह्यूमन इंटरवेंशंस की वजह से, ह्यूमन कि ज़्यादा मिसयूज करने से नेचर को, उससे जो प्रॉब्लम्स आती है वो risk society से जुड़ती चली जाती है। इन रेडिकलाइज्ड मॉडर्निटी, जो आजकल रेडिकलाइज्ड मॉडर्निटी चल रहा है, the new risk are hence manufactured और fabricated uncertainties and danger because the range of potential catastrophe and uncertainties growth with the technological and scientific progress, and more industrialization, more cars and more wealth also cause more environmental problems. अब क्या है कि ये क्या है कि अब हम ज़्यादा कार यूज़ कर रहे हैं, हम ज़्यादा वेल्दी होते जा रहे हैं, हम ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ आगे घुसते चले जा रहे हैं, हम ज़्यादा साइंटिफिक प्रोग्रेस कर रहे हैं, हम ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस कर रहे हैं, इस वजह से ज़्यादा इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं। आगे क्या कहा जा रहा है कि there have been always side effect, but in first और simple modernity these side effects were immediately noticeable. The new risk tend to be intangible in our senses, which means that they only can be known by means of scientific test and they are often latent. देखिए ये पॉइंट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आ, कि जब सिंपल सोसाइटी था, ठीक है, जब सिंपल सोसाइटी था, जो मैंने पिछले वीडियो में एक चार्ट बनाया था जिसमें सिंपल सोसाइटी, फिर इंडस्ट्रियल सोसाइटी, फिर risk society, तो सिंपल सोसाइटी में क्या चीज़ें थी कि सिंपल सोसाइटी में जो आ, हमें इम्बैलेंसेस दिख जो आ, होते थे नेचर में, वो हमें दिख जाते थे, इमीडिएटली नोटिसेबल, मतलब हम उसको आसानी से देख लेते थे। पर risk society में जब risk society आया, मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद वाला जब फेज आया, तो उसमें जो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स आ रहे हैं या कोई भी जो सोशल प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं, जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं, वो इनटैंजिबल टू our senses है, मतलब हम अपने सेंस से पता नहीं कर पाते आसानी से, सदियों बीत जाता है तब धीरे धीरे पता चलता है कि अच्छा अच्छा ये प्रॉब्लम भी आ गई। जैसे ozone layer depletion, ozone layer depletion क्या टेंजिबल था, हमारे सेंसेस से टेंजिबल था? No, it is intangible to our senses, मतलब हमारे सेंस, मतलब हमारे सूंघने की शक्ति, देखने की शक्ति, फील करने की शक्ति, uh, ये इससे वो समस्या नहीं देखी जा पाई थी, है ना। जैसे क्लाइमेट चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग है, ओजोन लेयर डिप्लीशन है, वाटर डिप्लीशन है, ये तो बहुत धीरे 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 करके ये समस्या देखने को मिली, इमीडिएट नोटिसेबल नहीं है, बल्कि जो डेंजर होता है वो इमीडिएट नोटिसेबल है। तो मेरे ख्याल से ये इतना मैं इसलिए आज पढ़ाई कि आपको पुरानी वाली चीज रिकॉल हो जाए, ठीक है।
अब मैं आपको problems of risk society बताती हूँ जो Ulrich Beck ने मेंशन किया। कुछ Beck shows number of examples which show the problems of risk society. उन्होंने नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स दिखाए risk society में। चूंकि मैं हैरल अम्बोज से ये नोट्स बनाए तो उसमें जो मेंशन है मैंने उसको लिया है। Development in agriculture definite overcome the problems of shortage of food in rich countries. क्या है कि जब जैसे जैसे एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ, ठीक है, डेफिनेटली एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट ने फूड के शॉर्टेज को कम किया। मैंने इंडिया के एग्जाम्पल में भी ग्रीन रेवोल्यूशन का एग्जाम्पल दिया था ना, याद है ना, दिया था ना। ग्रीन रेवोल्यूशन के एग्जाम्पल में भी मैंने बताया था कि किस तरह से शॉर्टेज ऑफ फूड होता है। अरे सॉरी, उस शॉर्टेज ऑफ फूड पे हमने एक काम किया और हमने फूड के शॉर्टेज को ऑलमोस्ट फिनिश कर दिया, ठीक है। बट वाइसे वर्सा, अब उसका साइड इफेक्ट क्या पड़ा, plentiful supply of food has also led to unhealthy diets. अब इतना खाना आ गया, इतने तरह तरह के खाने आ गए कि हमारे अनहेल्दी डाइट्स हो गए, ओबिसिटी की समस्या, मोटापे का शिकार होने लगे, एंड कॉन्सिक्वेंट हेल्थ प्रॉब्लम्स, और साथ साथ में बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम्स आ गए। आप वेस्टर्न देशों में देखिए, वेस्टर्न देशों में आपको दिखेगा कि किस तरह से आज लोग वहां पर मोटापे के शिकार हो गए, क्योंकि अब वहां पर खाने की समस्या देखिए बहुत कम हो गई ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, साइंटिफिक रेवोल्यूशन की वजह से, और तरह तरह के फूड्स आ गए, कंज्यूमरिज्म इतना बढ़ा, उसकी वजह से क्या हुआ कि वहां पर अब तरह तरह के हेल्थ प्रॉब्लम्स आ गए। और अब हमारे देश में भी सेम सिचुएशन हो रही है। सोचिए, मैं खुद जब मैं खुद इतने एज की हो गई हूँ और अब हम लोगों ने इधर पाँच छः सात सालों से जंक फूड्स खाने शुरू किए। उससे पहले हमारे हमारे चाइल्डहुड में जंक फूड्स नहीं थे, बहुत होता था चाउमीन मिल जाता था, otherwise no pizza no burger, ये सब कुछ नहीं होता था। हम ब्रेड्स खाते थे और अधिक से अधिक हम क्या खाते थे, चाउमीन, जो मम्मी लोग घर में नूडल्स बना दे, एनफ। आज की जनरेशन देखिए, बच्चा तीन साल का है, तीन साल से ही जंक शुरू कर दिया है खाना। कितना जंक फूड, तरह तरह के कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, ये जो हम पैंतीस तीस के बाद खाने लगे हमारी जनरेशन। हमारे से ऊपर वाली जनरेशन को चले जाइए आप, अपनी मम्मी वगैरह को देख लीजिए, उन लोगों का तो फास्ट फूड अब आया ना, कब, किस एज में आया, आफ्टर फिफ्टीज आया, आफ्टर फिफ्टी फाइव आया आया। ये देख रहे हैं आप ड्रेस्टिक चेंज। तो अब हमारे यहाँ भी ये ट्रेंड देखने को मिल रहे हैं हमारे यहाँ। अब देखिए ये सारी समस्याएं, अब जितने ऐप्स वगैरह हैं जो मोटापे को कम करते हैं, जो आपको फिट रखने की कोशिश करते हैं, वो धड़ल्ले से काम कर रहे हैं, धड़ल्ले से ऐसे सब्सक्राइब्स बहुत तेजी से बिक रहे हैं। और हम जैसे लोग जो यूट्यूब पे इतने मेहनत से काम कर रहे हैं, डेढ़ साल में पाँच हजार सब्सक्राइबर्स ला रहे हैं। यही चीज़ है, ठीक है।
एटॉमिक एनर्जी गिव एबंडेंट, दूसरा एग्जाम्पल उन्होंने प्रॉब्लम क्या बताया कि एटॉमिक एनर्जी का उन्होंने एग्जाम्पल लिया कि एटॉमिक एनर्जी का आविष्कार हुआ। Atomic energy give abundant energy, बहुत सारे हमें एनर्जी दिया। अब इतनी बड़ी पॉपुलेशन होती जा रही है, सबको बिजली मिलना, हर कुछ तो इलेक्ट्रिसिटी से अब चल रहा है। बट साइमल्टेनियसली उसका इफेक्ट क्या पड़ा कि nuclear waste and possibility of nuclear accidents creates serious health issues, देख ही रहे हैं। थर्ड इन्होंने एग्जाम्पल दिया कि toxin in environment like in air, water, soil, food, these toxins are often invisible and people are not aware of this risk. हमारे हवा में कितनी गंदगी है, हम जो पानी पी रहे हैं वो कितना पॉल्यूटेड है, हम जिस सॉइल मिट्टी का फ्रूट्स खा रहे हैं, ग्रेन्स खा रहे हैं, वेजिटेबल्स खा रहे हैं, वो कितना पॉल्यूटेड है, पर वो रिस्क हमें दिखाई नहीं देता। वही मैंने बताया था कि risk society में रिस्क जो है वो इनटेंजिबल टू our senses है, ठीक है। Beck further argues that these risks are not particularly related to rich countries or any social group. ये मत सोचिए कि जो रिस्क, देखिए डेंजर जो है वो लोकलाइज्ड है, है ना, पर रिस्क जो है that it is not localized, वो लोकलाइज्ड नहीं, इट इज ग्लोबलाइज्ड, वो ग्लोबल नेचर का है, क्योंकि आ, सिर्फ रिच सोसाइटीज में नहीं ये रिस्क देखे जाते हैं। It may affects wealthy and poor, ये दोनों को बराबर ही अफेक्ट करता है। हाँ, ये हो सकता है कि द रिच में समटाइम्स और with any particular risk avoided, जैसे कुछ जो भाई रिच हैं तो कुछ रिस्क को अवॉइड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमें पता है कि हमारे वेजिटेबल्स में, हमारे फ्रूट्स में बहुत इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स मिलके आ रहा है, तो भाई रिच है तो हम ऑर्गेनिक फूड की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। आजकल ऑर्गेनिक फूड्स, हर चीज़ ऑर्गेनिक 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 के नाम पे तो इतना धंधा फैला हुआ है, तो भाई थोड़ा बहुत रिच बच सकते हैं, पर बेक ने कहा कि ऐसा हरदम पॉसिबल नहीं है कि हर रिस्क से रिच बच जाए और पुअर इफेक्टेड हो। ओके, आगे देखते हैं कि some risk such as green house effects, global warming, depletion of ozone layer, acid acid rain, water, air and soil pollution, ये सारे ग्लोबल रिस्क है ना, nobody can avoid them. As Beck put it, the only way to avoid all risk would be by not eating, not drinking and not breathing. Is it possible? Never. Beck ने कहा कि अभी अगर हमें अब इन रिस्क से बचना है तो हम न खाएं, न पिए और न सांस ले, ऐसा हो सकता है? नेवर। मीन्स कि हम सभी इस रिस्क से घिरे हुए हैं। In the latest phase of modernity, the primary concern becomes how to control the risk. People are no longer concerned with making nature useful. Risk society में क्या है, हम अभी भी अपने नेचर को किस तरह से यूजफुल बनाएं उस पर काम नहीं है। The biggest concern, uh, concern of late modernity are the problems created by modern science and technology. For these reasons, Beck defined the latest modernity as reflexive modernity. अब क्या है कि जो late modernity में जो uh, biggest concern चल रहा है कि जो मॉडर्न साइंस और टेक्नोलॉजी से प्रॉब्लम्स आई है उसकी तरफ हम किस तरफ उसको सॉल्व करें, how to control the risk, इसको Reflexive Modernity का नाम दिया गया है। ओके, अब एक कंसेप्ट है World Risk Society. मैंने आपको बताया था कि आगे इनकी बुक आती है World Risk Society पे, उस पे अब आगे इन्होंने क्या काम किया है। Beck in his book he tried to explain that what were the important changes in the period between when the book Risk Society came out and when this World at Risk Society big book come out, especially in the context of Risk Society. अब देखिए, मैंने आपको पिछले वीडियो में ही बताया था कि risk society किताब कब आई, उसके 10, 11, 12 साल बाद World Risk Society आती है, ठीक है। उस बीच में क्या चेंजेस आए हैं उसको इस किताब में मेंशन किया गया। देखिए कैसे काम किया जाता है, मतलब बहुत पसंद आया कि अपने ही काम को कैसे और हम आगे बढ़ाएं। मतलब risk society पे Ulrich Beck ने काम किया और फिर किताब के 10-15 साल बाद क्या चेंजेस आए हैं सोसाइटी में, फिर उस पे भी काम करके उस किताब लिख देना, मतलब सैल्यूट है Ulrich Beck को। He tried to tell through this book how the world is becoming more aware of risk. उन्होंने बताया कि जो Reflexive Modernity चल रही है Late Modernity में, जिसमें हम फिर से रिस्क जो हो रहा है दुनिया में उस पे हम कैसे अवेयर हो रहे हैं, मेनली क्लाइमेट चेंज को लेकर के। How risk is becoming more global. दूसरी बात इस किताब में ये कही गई है कि किस तरह से रिस्क ग्लोबल होते जा रहा है। And Beck develop his thinking on the nature of risk. Beck distinguish between risk and catastrophe. उन्होंने रिस्क और कैटेस्ट्रोफे में डिफरेंस किया है इस किताब में और बताते हैं कि रिस्क क्या है। रिस्क है एंटिसिपेशन ऑफ द कैटेस्ट्रोफे, ठीक है, मतलब कि a catastrophe takes place when actual risk become reality. मान लीजिए कैटेस्ट्रोफे क्या है, जैसे बाढ़ आ जाना, ठीक है, भूकंप आ जाना, ये कैटेस्ट्रोफे है। तो catastrophe takes place when actual, जब रिस्क रियलिटी बन जाए, ठीक है, अभी रिस्क है और जब रिस्क हम सोच रहे हैं कि इस ग्लोबल वार्मिंग से कहीं पर बाढ़ आ जाएगी। क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग टेम्परेचर बढ़ जाता है, टेम्परेचर बढ़ने से ग्लेशियर्स मेल्ट करेंगे और मेल्ट करने की वजह से जो सी लेवल बढ़ते जाएगा और सी लेवल बढ़ने की वजह से जो कोस्टल एरियाज हैं वहां पर डूबने का खतरा ज़्यादा आ जाएगा। तो मान लीजिए कि कई जगहों पे इस तरह की घटनाएं देखी गई तो वो कैटेस्ट्रॉफे हो गया, ठीक है। मतलब कहीं पर मान लीजिए कि लंदन में ही आ, कहीं पर बाढ़ आ गई है ना, मतलब पानी बहुत ज़्यादा आ गया, दिक्कत हो गया, या कहीं पर फ्लड आ गया। वो आया किसकी वजह से? वो आया ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। ग्लोबल वार्मिंग जो है वो रिस्क है और जो इंसिडेंट घट रहे हैं, जो फिनोमिना घट रही है, वो कैटेस्ट्रॉफे है, ठीक है। जैसे global warming lead to London flooding, London में फ्लड की प्रॉब्लम आई तो लंदन में फ्लड की प्रॉब्लम आई, वो फ्लड की प्रॉब्लम क्या है? कैटेस्ट्रॉफे। हम कहेंगे कि कैटेस्ट्रॉफे, पर why this catastrophe happens, ये कैटेस्ट्रॉफे क्यों घटित हुआ? It is because of risk. What type of risk? That global warming risk, that climate change risk. Okay, समझ में आया? Beck says that risks are always future events that may occur and which threaten us. तो बताया जा रहा है कि जो रिस्क है वो हमेशा से फ्यूचर इवेंट होता है, जो भविष्य में घटने वाली घटना घटनाएं होती है, और कैटेस्ट्रॉफी तो घट गया, that is catastrophe is present and risk is future. Okay, मेरे ख्याल से अब कॉन्सेप्ट क्लियर है। थोड़ा भी डाउट्स होगा आपके माइंड में तो प्लीज मुझे मैसेज करिएगा। The theory of world risk society argues that global anticipation of global danger and catastrophe rocks the foundation of modern society. Maybe you got all this point. Such global risk exhibit three characteristics. अब ये कह रहा है कि जो ग्लोबल रिस्क आ रहे हैं उनमें तीन कैरेक्टरिस्टिक्स है। ये कैरेक्टरिस्टिक्स कभी भी एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है कि बेक ने world risk society में कौन से थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स बताए हैं। याद रखिएगा, delocalization, uncalculability and non compensability. Okay, delocalization मतलब कि जो रिस्क होता है वो लोकलाइज्ड नहीं होता है, ठीक है, वो क्या होता है? डीलोकलाइज्ड, मतलब रिस्क जो है वो किसी एक जगह पे नहीं घटित होता है, जो कि ग्लोबल नेचर का है, तो ये डीलोकलाइज्ड है। Okay, their causes and consequences are not limited to any particular geographical location or space, they are omnipresent. जैसे ग्लोबल वार्मिंग है, ग्लोबल वार्मिंग का इफेक्ट आपको किसी एक जगह देखने को नहीं मिलेगा, ग्लोबल वार्मिंग का इफेक्ट कहीं भी देखने को मिल सकता है। That is why we call it omnipresent, हम इसको ओमनीप्रेजेंट कहते हैं। अनकैलकुलेबिलिटी मतलब जिसको हम कैलकुलेट नहीं कर सके, जिसके कॉन्सिक्वेंसेस को, जिसके इफेक्ट को हम कैलकुलेट नहीं कर सके, उसको हम कहेंगे अनकैलकुलेबिलिटी एंड नॉन कंपेंसेटिबिलिटी। आप कंपेंसेट कंपेंसेबल जानते हैं, उसका उल्टा कर दीजिए नॉन कंपेंसेटिबिलिटी। ओके, आगे बढ़िए।
उन्होंने फिर से Ulrich Beck ने डीलोकलाइजेशन ऑफ रिस्क को थ्री लेवल्स पे बताया। अगेन ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो डीलोकलाइजेशन है, डीलोकलाइजेशन मतलब कि किसी एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में रिस्क नहीं होगा, वो ग्लोबल नेचर का है तो वो कहीं भी हो सकता है। इसमें तीन लेवल्स हैं, एक स्पेशियल, सॉरी एक स्पेशियल, दूसरा टेम्पोरल एंड तीसरा सोशल। स्पेशियल मतलब द न्यू रिस्क, मतलब क्लाइमेट चेंज को ले लिया जाए, the new risk are spread over national borders and even over continent. जो नया रिस्क है like global warming, like climate change, ये किसी एक जगह पे घटित नहीं होगा, ये नेशनल किसी पूरे नेशनल लेवल पे भी हो सकता है और इवन तो नेशनल को क्रॉस करके कॉन्टिनेंट में भी हो सकता है। जैसे एशिया भी प्रभावित हो सकता है, अफ्रीका भी प्रभावित हो सकता है, यूरोप भी प्रभावित हो सकता है, अमेरिका भी, कोई भी प्रभावित हो सकता है। टेम्पोरल का मतलब कि the new risk have a long latency period, जो रिस्क आ रहा है वो बहुत लंबे समय पीरियड के लिए है, मतलब इसीलिए तो इमीडिएट अगर अगर शॉर्ट पीरियड होता उसका, जैसे कि मान लीजिए भूकंप घटा, ठीक है, भूकंप हुआ, भूकंप हुआ, भूकंप अगर आ रहा है, वोल्केनिक इरप्शंस आ रहे हैं, ठीक है, तो उसका मतलब क्या हुआ कि वो तो इंसिडेंट मतलब वो इमीडिएट है ना, पर उसके पीछे क्या कारण है। लाइक like, जैसे अगर मान लीजिए कि भूकंप की घटना हो रही है या कहीं वॉल्केनिक इरप्शन हो रहे हैं, तो उसके पीछे क्या कारण है कि हम अपने जमीन को बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं, इसीलिए उसके जो नीचे के प्लेट्स हैं वो प्रॉब्लम कर रहे हैं, या हम न्यूक्लियर टेस्टिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बम्बार्डमेंट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं न्यूक्लियर टेस्टिंग की वजह से, एटॉमिक टेस्टिंग की वजह से, तो जो नीचे के टेक्टोनिक प्लेट्स हैं वो हिल जा रहे हैं, प्रेश पॉपुलेशन के दबाव की वजह से भी हो रहा है, और हम अंडरग्राउंड जो सिस्टम है उसको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं, इन्हीं सब समस्याओं से तो आता है ना। तो उस वो रिस्क हुआ और उसका इमीडिएट इफेक्ट क्या दिख रहा है, वो भूकंप दिख रहा है। तो पर रिस्क जो है, जैसे ग्लोबल वार्मिंग हो गया, क्लाइमेट चेंज हो गया, वाटर डिप्लीशन हो गया, डिफॉरेस्टेशन हो गया, डीसर्टिफिकेशन हो गया, ये सब रिस्क है। इसका लॉन्ग लेटेंसी पीरियड होता है। एग्जाम्पल जैसे न्यूक्लियर वेस्ट की बात हो रही है, तो so that their future effects can not be determined. Moreover knowledge and not knowing are changing so that the question of who is affected is itself temporarily open and remains disputed. क्या है कि लॉन्ग लेटेंसी पीरियड है, इस पे बहुत काम हो रहे हैं, बहुत डिबेट्स हो रहे हैं, मतलब नो नॉलेज एंड नॉन नॉलेज के बीच में नए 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 एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, नए नए रिसर्च हो रहे हैं, नए नए फाइंडिंग्स आ रहे हैं, उसकी वजह से एग्जैक्ट नहीं पता चलता है कि कौन इफेक्टेड हो रहा है, कैसे इफेक्टेड हो रहा है, इसको टेम्पोरल कहेंगे। And the third one is social, which means कि since the new risk are are the result of complex process, ये जो नया रिस्क आ रहा है वो एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस की वजह से, जैसे क्लाइमेट चेंज के पीछे बहुत सारे प्रोसेस हैं, एक तो प्रोसेस नहीं है, मल्टी प्रोसेस है। क्लाइमेट चेंज कई कारणों से हो रहा है, तो ये इसको कॉम्प्लेक्स प्रोसेस कहेंगे। और इसमें involving long chain of effects, their cause and effects can not be determined. तो बहुत लोग प्रभावित होते हैं इस पे और बहुत लंबे समय के लिए प्रभावित होते हैं, इसलिए हम इसके कैलकुलेट नहीं कर पाते, इसलिए उसको हम कहे जाते कहते हैं कि अनकैलकुलेबल, मतलब कैलकुलेबल नहीं है। ओके, तो इतनी चीज़ें थी आपको जानने के लिए। मेरे ख्याल से हमने शायद पिछले वीडियो में सोर्सेज शेयर किए होंगे, एग्जैक्टली याद नहीं है। तो मैंने हैरलम्बोस से कुछ मैटर कलेक्ट किए हैं, कुछ जर्नल से मैटर कलेक्ट किए हैं, ऐसे कलेक्ट करके मैं ये नोट्स को बनाई हूँ। मैं रिकग्निशन भी ज़रूर दूंगी। तो उम्मीद है आपको अब risk society पूरे अच्छे से समझ में आया होगा। risk society से रिलेटेड कुछ और भी चीज़ें होंगी तो देखती हूँ, फिर बना दूंगी, अदरवाइज़ किसी और टॉपिक पे चलूँगी। तो इसलिए मैंने ये टॉपिक लिया कि पोस्ट मॉडर्निटी के सेंस में इसको बहुत जगह पढ़ने का लोगों को मौका नहीं मिलता है पढ़ने को, पर सोचते ज़रूर है कि risk society को पढ़ेंगे, क्या है आखिर risk society. तो होप मेरे वीडियो ने ये काम कर दिया होगा, आपको समझ में आ गई होंगी चीज़ें। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पर ऑफ करते हैं और सबको बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।